नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे लोग इस समस्या से जूझ रहे हैं, बहुत सारे लोग मेरे पास मैसेज करते हैं व्हाट्सएप पर, बहुत सारे लोग मुझे ईमेल करते हैं और बहुत सारे लोग अपनी समस्या का इसका समाधान मुझसे पूछते हैं। तो आ, मैं अपनी राय आप लोगों के लिए इस वीडियो के माध्यम से देने वाला हूं कि आपको क्या करना चाहिए अगर आपके साथ में ऐसी कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो। अब जो वीडियो मैंने बनाया है वो बनाया है FRAUD loan apps harassment पर, और harassment पर मैं बहुत सारी वीडियोस लेकर आ चुका हूँ। लास्ट ईयर भी मैं बहुत सारी वीडियोस लेकर आया था, इस साल भी मैं बहुत सारी वीडियोस लेकर आया हूँ और आज की ये वीडियो भी आ, उसी क्रम में बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। तो दोस्तों आपने पढ़ लिया होगा थंबनेल पर मैंने लिखा है, अगर कोई लोन ऐप आपकी बिना मर्जी के आपके अकाउंट में रुपए ट्रांसफ़र कर दे या लोन ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आपको पता चले कि वो लोन ऐप फर्जी है तो क्या करें। और बात ये समझ लो आप आज की इस वीडियो में, और ये बहुत ही काम आपके आने वाली है। और अक्टूबर 2022 का ये अपडेट है तो इसलिए और ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशन अभी भी कार्य कर रही हैं, अभी भी लोगों को harassment करने का जो है मतलब अपना जो पुराना मेथड है वो चालू कर रही हैं, शुरू कर रही हैं, ठीक है। क्योंकि बीच में बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशन जो है गूगल प्ले स्टोर छोड़कर भाग गई थी। अभी फिर से मैं ऐसा देख रहा हूँ कि प्ले स्टोर में बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशन दोबारा से एक्टिव हो चुकी हैं, आ चुकी हैं, और बहुत सारे जो उनके यूज़र्स हैं उनको परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, या बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर्स हैं या व्यूअर्स हैं उनको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। भारत की बहुत सारे लोग, भारत में बहुत सारी जनता इन फर्जी लोन एप्लीकेशन से परेशान है। तो अगर आपके साथ में ऐसा कुछ भी होता है, मान लीजिए आपने किसी लोन एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लिया और वहाँ पर सिर्फ आपने अपनी एलिजिबिलिटी चेक की, उस वक्त आपको ये पता नहीं होता है कि लोन एप्लीकेशन को आपको जो इंस्टॉल करना है मोबाइल फ़ोन में, ये पहले पता लगाना चाहिए आपको कि वो एनबीएफसी रजिस्टर्ड है या बैंक रजिस्टर्ड है। हालांकि आपको नहीं पता होता है तो आप इंस्टॉल कर लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, फिर चालू होता है असली खेल। खेल क्या होता है, जैसे ही आप मोबाइल फ़ोन में एप्लीकेशन को इंस्टॉल करते हैं, वहाँ पर कुछ अपनी बेसिक डिटेल्स सबमिट करते हैं, जैसे कि अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ और अपना Aadhaar card, PAN card, bank details etcetera, बहुत सारी चीज़ें आप वहाँ पर सबमिट कर देते हैं, जैसे आपकी सेल्फी हो गई। जब आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर रहे होते हैं उसी वक्त वो आपसे परमिशन मांग लेते हैं आपके कॉन्टैक्ट का, आपके मीडिया स्टोरेज का, आपके आ, मतलब ऑल ओवर पूरे फ़ोन के लगभग सभी आ, जो भी एक्सेस वो ले सकते हैं वो पूरे फ़ोन का एक्सेस ले लेते हैं। अब उनको बेनिफिट क्या होता है एक्सेस लेने से, उनके पास आपकी contact list, आपके मैसेज जो है चले जाते हैं, मतलब वो उसको एक्सेस कर लेते हैं और अपने पास एक स्टोरेज में सेव कर लेते हैं।
असली खेल शुरू हो उससे पहले मैं आपको एक बात और बता दूं, मतलब असली खेल ये लोग शुरू करते हैं लेकिन उससे पहले एक काम और करते हैं। वो आपको एक लुभावना वहाँ पर लोन अमाउंट दिखाते हैं जिसको आप अप्लाई करते हैं। वहाँ पर लिखा होता है उस वक्त 91 डेज। जब आप अप्लाई करते हैं तो पता चलता है वो लोन एप्लीकेशन केवल आप मतलब वो लोन अमाउंट आपको केवल सात दिनों के लिए मिला था। अब जब सात दिन कंप्लीट नहीं हो पाते हैं, मतलब कि छः छठा या पांचवा दिन होता है, तभी से आपको harassment करना स्टार्ट कर दिया जाता है। यही आमतौर पर सभी के साथ में होता है। और जो लोन अमाउंट होता है वो बहुत ही छोटी अमाउंट्स होते हैं, जैसे कि चार हज़ार, तीन हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार, मैक्सिमम हो सकता है दस हज़ार कोई फर्जी लोन एप्लीकेशन देती हो, लेकिन ऐसा बहुत ही कम चांसेस में होता है कि दस हज़ार कोई भी लोन एप्लीकेशन आपको प्रोवाइड करती हो। खैर जो भी हो, हो सकता है इससे बड़ा भी अमाउंट दे देती हो, लेकिन ये डिपेंड करता है आ, उनके सिस्टम के अकॉर्डिंग कि वो जो क्रिमिनल्स अपना जो आ, मतलब आ, काम कर रहे हैं वो आ, क्या देखकर, क्या प्रोफाइल देखकर आपको रुपए प्रोवाइड कराते हैं। तो ये सब उन्हीं के ऊपर निर्भर करता है। अब बात आती है कि जब छठे दिन से आपका harassment होना स्टार्ट हो जाता है तो आपको करना क्या चाहिए। देखिए, आपका जो harassment होता है वो होता है आपकी contact list उनके पास होती है और वो आपके कुछ गंदे फोटोज एडिट करके या मॉफ करके आपकी contact list में भेजना शुरू कर देते हैं। कभी-कभी मैंने ऐसा देखा है कि contact list में कॉल करके गालियां भी देना स्टार्ट कर देते हैं या बहुत ही अभद्र भाषा का प्रयोग करते हैं। तो ये बिल्कुल ही गलत होता है और आपको इसके खिलाफ तुरंत ही पुलिस में कंप्लेंट रजिस्टर करानी चाहिए। अपने जो भी नियरेस्ट पुलिस स्टेशन है वहाँ पर जाइए, वहाँ पर कंप्लेंट रजिस्टर कराइए। अगर वहाँ पर कंप्लेंट नहीं लेते हैं, nearest cyber crime police station में जाइए, कंप्लेंट रजिस्टर कराइए। लगभग जो भी जिला मुख्यालय होते हैं पुलिस के, वहाँ पर साइबर क्राइम जो है मतलब पुलिस स्टेशन होते हैं, मतलब साइबर क्राइम थाने होते हैं, वहाँ पर जाकर आप कंप्लेंट दे सकते हैं। और या फिर आप वो काम भी नहीं करना चाहते हैं तो आप ऑनलाइन, आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पर, इस वेबसाइट पर जाइए, CYBERCRIME PORTAL है, ऑनलाइन साइबर क्राइम में आप कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं। यहाँ पर जो भी आप कंप्लेंट रजिस्टर कराएंगे वो आपके नियरेस्ट पुलिस स्टेशन फॉरवर्ड कर दी जाती है और बाद में फिर आपको पुलिस स्टेशन से कॉल आता है। वहाँ पर आप जो भी आपके पास सबूत वगैरह होते हैं, जो भी स्क्रीनशॉट होते हैं, जो भी रिकॉर्डिंग्स होती हैं, जो भी व्हाट्सएप के मैसेज होते हैं, वो आप जाकर वहाँ पर दिखा सकते हैं पुलिस स्टेशन में। उनको बता सकते हैं कि ये लोन एप्लीकेशन एक फ्रॉड है, मुझे पता नहीं था कि जितनी भी लोन एप्लीकेशन होती हैं इनको भारत में पैसे बांटने के लिए, रुपए बांटने के लिए एनबीएफसी या बैंक रजिस्टर्ड होना ज़रूरी होता है। तो मुझे ये बात पता नहीं थी, मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया, धोखे से इंस्टॉल हो गई, अब ये लोग मुझे harassment कर रहे हैं और आ, मेरे पास उतना अमाउंट नहीं है कि मैं उनको पे कर पाऊँ। ठीक है, आमतौर पर जब भी लोग पुलिस स्टेशन जाते हैं तो वहाँ पर उनको एक सलाह दी जाती है कि आप अमाउंट पे कर दीजिए, क्योंकि बहुत सारी जगह पर अभी ये बात नहीं पता कि अमाउंट पे करने के बाद भी वो अमाउंट की डिमांड करते रहते हैं। ये भी एक बात है, अगर आप उनका पेमेंट कर देते हैं उसके बावजूद क्या आ, मतलब वो लोग इतने शरीफ हैं कि उनके पास आपकी contact list है वो आपको छोड़ देंगे।
मैंने ऐसा बहुत बार देखा है कि लोग अमाउंट पेड कर देते हैं, उसके बाद फिर से उनके बैंक अकाउंट में पैसे डाल दिए जाते हैं उनकी बिना मर्जी के। या कभी कभी तो बस ऐसा ही होता है कि मोबाइल फ़ोन में एप्लीकेशन को इंस्टॉल करा आ, कुछ अपनी बेसिक डिटेल्स प्रोवाइड करी और उसके बाद आपके बैंक अकाउंट में पैसे आ गए, अब आपको उसको पे करना होगा। ऐसा होता है। और वो लोग बार बार दबाव बनाते हैं कि आप पे करो, अदरवाइज़ फिर हम आपके मॉब फ़ोटो भेजेंगे, आपके कॉन्टैक्ट में कॉल करके आपके बारे में गलत आ, मतलब अफवाह फैलाएंगे, आपके बारे में गलत टिप्पणियाँ करेंगे और आपके आ, कुछ आ, गंदे फ़ोटोज़ वगैरह बना के हम सेंड कर देंगे, मॉब फ़ोटो वगैरह सेंड कर देंगे। इस मामले में सबसे ज़्यादा परेशानी होती है फीमेल्स को। फीमेल्स इसमें बहुत ज़्यादा harassment होता है उनका, बहुत ज़्यादा प्रताड़ित होती हैं। तो जो भी फीमेल्स देख रहे हैं, जो भी मेल्स देख रहे हैं, जो लोग परेशान हैं इन फर्जी लोन एप्लीकेशन से, तो एक बात याद रखिएगा, इनसे बिल्कुल भी आपको घबराना नहीं है, क्योंकि ये कुछ भी नहीं कर सकते। भाई फ़ोटो तो कोई मेरा भी यहाँ से यूट्यूब से स्क्रीनशॉट लेके उसको एडिट करके अगर वो किसी मेरे परिचित को जानता है तो उसको भेज सकता है, भाई भेज सकता है ना, इसमें क्या बहुत बड़ी बात थोड़ी ना हो गई अगर किसी ने ऑफ करके भेज भी दिया तो उससे क्या मेरी छवि खराब हो जाएगी? नहीं, हम लोग इतना सोचते हैं कि हमारी तो बहुत छवि खराब हो जाएगी, पता नहीं क्या ही हो जाएगा, कौन सा पहाड़ टूट जाएगा। देखो सबसे पहले तो आपको पैनिक नहीं होना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अगर आप पैनिक होंगे तो आप अपना घर, मकान, दुकान, गाड़ी सब कुछ बेच बाच के उनका पेमेंट करने की सोचेंगे, जो कि पेमेंट कभी भी ख़त्म नहीं होता है। और अगर आपने बार बार बहुत सारी लोन एप्लीकेशन से लोन ले लिया, बार बार आप पेमेंट कर रहे हैं, तो आपका बैंक अकाउंट फ्रीज हो जाएगा। ये भी बात याद रखिएगा, क्योंकि सस्पिशियस जितने भी लिंक होते हैं जिस पर आप लोग पेमेंट करते हैं, ये सभी सस्पिशियस लिंक जो है वो बैंक जो है इन पर नज़र रखती है। जो भी आप पेमेंट करते हैं, बाद में जब बहुत ज़्यादा ट्रांजेक्शन आपके होना स्टार्ट हो जाते हैं तो आपका बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया जाता है। फिर आपसे बैंक की तरफ से जवाब मांगा जाता है कि आप ये जो पेमेंट कर रहे हैं आप किसके लिए कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। तो फिर वहाँ पर जाकर आपको जवाब देने में भी काफ़ी तकलीफ़ों का सामना करना पड़ता है और बाद में आपका जो अकाउंट है उसको अनफ्रीज कराने के लिए भी आपको बहुत पापड़ बेलने पड़ते हैं। तो ये याद रखिएगा कि आपको इनसे बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना है। अगर आप फंस गए हैं ऐसी किसी भी वर्स्ट सिचुएशन में, किसी भी परेशानी में आप फंस गए हैं, तो आपको सबसे पहला काम यही करना है, नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाके harassment की और उस फर्जी लोन एप्लीकेशन की कंप्लेंट रजिस्टर करानी है, सबसे पहला काम करना है। उसके बाद दूसरा काम आपको करना है, अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर और अपने सभी अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर लिख दीजिए कि मैंने धोखे से एक फर्जी लोन एप्लीकेशन को मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया था, या अगर आप लोन एप्लीकेशन नहीं बताना चाहते हैं तो ये भी लिख सकते हैं, मैंने धोखे से एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल फ़ोन में इंस्टॉल कर लिया था जिनके द्वारा मेरे मोबाइल फ़ोन को एक्सेस कर लिया गया। अब मुझ, मुझे उस लोन एप्लीकेशन के द्वारा काफ़ी harassment किया जा रहा है, काफ़ी परेशान किया जा रहा है, जिसकी कंप्लेंट मैंने नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में रजिस्टर्ड करा दी है। अगर आपके पास कोई भी कॉल या मैसेज आता है, क्योंकि उन्होंने मेरी contact list अपने पास सेव कर लिया, अगर आपके पास कोई भी कॉन्टैक्ट करने की वो लोग कोशिश करते हैं या कोई भी आपके पास ऐसा मैसेज आता है जिसमें क्लेम किया जाता है कि ये व्यक्ति लोन चोर है या लोन लेकर भाग गया है या ये व्यक्ति जो है वो बहुत सारी अभद्र बातें लिखते हैं कि ये है वो है फलाना, तो ये आपको जो है मतलब अपने सभी कॉन्टैक्ट में सूचित कर देना है या अपने स्टेटस पर लगाना है व्हाट्सएप पर, और हो सके तो अपना व्हाट्सएप ही बंद कर दीजिए सबको सूचित करने के बाद। दो चार दिन, पाँच दस दिन वो लोग कॉल करेंगे, परेशान करेंगे, जब वो देखेंगे व्हाट्सअप भी बंद है, मोबाइल नंबर भी स्विच ऑफ है, तो फिर बाद में वो लोग भी, उनका भी मोरल डाउन हो जाता है। एक दो जगह, चार पाँच जगह आपके वो फ्रेंड सर्किल में, आपके रिलेटिव्स में फ़ोटोज़ वगैरह कुछ भेज सकते हैं, मतलब ये डेफिनेट नहीं कि वो भेजेंगे, भेज सकते हैं। और हो सकता है आपको वहाँ से कॉल्स वगैरह आएँ या आपके घर में कोई दूसरा मोबाइल फ़ोन अगर आप यूज़ करते हैं तो आपके वहाँ पर भी आपके रिलेटिव्स या आपके फ्रेंड कॉल करके बोलें कि हमें, हमारे पास इस प्रकार से मैसेज आ रहे हैं, तो उनको बोल दीजिए कि मैंने इस संबंध में कंप्लेंट रजिस्टर करा दी है, पुलिस इस मामले में जांच कर रही है और जांच के बाद ही कुछ कहा जा सकता है। और आप ऐसे किसी भी कॉल का, ऐसे किसी भी मैसेज को तुरंत डिलीट कर दीजिए और पहले मुझे सूचित कर दीजिए। बस आपको इतना बोलना है और आ, उनको बोल देना है कि आपको आ, किसी भी कॉल का, ऐसे अगर कोई भी कॉल करके बोलता है कि इन्होंने हमारी कंपनी से लोन लिया है या ऐसे कोई भी कॉल आती है तो आपको उसका रिप्लाई नहीं देना है। पैनिक वाली सिचुएशन में आपको बिल्कुल भी नहीं पहुंचना है, क्योंकि जो लोग पैनिक वाली सिचुएशन में पहुंच जाते हैं उन्हीं लोगों को बहुत ज़्यादा तकलीफ, दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो काफ़ी ज़्यादा आपको बात यहाँ पर समझ में आ गई होगी। अब आपको एक और काम करना है, जब आप ये पुलिस कंप्लेंट रजिस्टर करा लें, अपने सभी कॉन्टैक्ट में सूचित कर दें, साथ ही साथ आप आरबीआई के सचेत पोर्टल में भी उस एप्लीकेशन की कंप्लेंट कर दें। कंप्लेंट करने से पहले एप्लीकेशन से आप उनका loan agreement letter, sanction letter वगैरह की डिमांड कीजिएगा। जब आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो जाएं कि एप्लीकेशन फर्जी है, और मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि जितनी भी सात दिन वाली लोन एप्लीकेशन है ये मैक्सिमम फर्जी होती हैं, फ्रॉड होती हैं और इनकी कोई भी एनबीएफसी या बैंक नहीं होती है। फिर भी आप एक बार उनसे लोन एग्रीमेंट लेटर की डिमांड कीजिएगा। अगर वो आपको लोन एग्रीमेंट लेटर प्रोवाइड कराते हैं और उस पर जो भी एनबीएफसी लिखी है उसको आरबीआई की एनबीएफसी की लिस्ट पर चेक कीजिएगा, फिर उस एनबीएफसी की वेबसाइट पर जाइएगा, वहाँ पर उनका कोई कॉन्टैक्ट नंबर या कॉन्टैक्ट ईमेल वगैरह दिया होगा, वहाँ पर उनसे कॉन्टैक्ट कीजिएगा और उनसे पूछिएगा कि क्या ये आपकी एप्लीकेशन है और आपकी लोन एप्लीकेशन अगर आपकी बिहाफ पर वर्क करने वाली लोन एप्लीकेशन है तो ये मेरे साथ में ऐसे ऐसे करके प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है, ये भी आप कर सकते हैं। वैसे मैक्सिमम जो लोन एप्लीकेशन है वो आपको जो एग्रीमेंट देते हैं वो भी फर्जी ही प्रोवाइड कराते हैं। कभी कभी आपको नोटिस भी भेजते हैं जो कि एक मतलब स्टाम्प पेपर वगैरह पर नोटिस होते हैं, ठीक है, तो वो भी आपको भेजा जाता है, जो वो नोटिस भी फर्जी होता है, ये बात याद रखिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको बात बिल्कुल समझ में आ गई होगी। आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं करना है, आपको डट कर इनका मुकाबला करना है। और मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में अपने नए चैनल का लिंक दे दिया जिसका नाम है Pro Settlement TV, उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं बहुत ही जल्दी लाइव आने वाला हूँ और लाइव आने से पहले मैं आपको यहाँ पर इस चैनल पर इन्फॉर्म भी करूँगा। तो वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसको लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।